So hello friends, welcome back to in this video. So आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आपको अगर allahabad university के कॉलेज में यानी कि मेन कैंपस में अगर आपको एडमिशन लेना है तो कितने नंबर की रिक्वायरमेंट होगी कि कितना नंबर आप ले आओ ताकि allahabad university में आपका एडमिशन हो जाए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि केवल मैं एक टॉपिक के, जैसे मैं बीएससी एंड बीए के बारे में भी बात करूंगा एंड दोनों का कंपैरिजन करने वाला हूं कि कितना नंबर बीए में लाना पड़ता है एंड कितना नंबर बीएससी में लाना पड़ता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे बीएससी मैथमेटिक्स है and BSc home science and BSc biology तीनों का देखेंगे, ठीक है। और वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि इसके पहले मैंने फ्रेंड्स आप लोगों के लिए B L L B and L L B के बारे में संपूर्ण जानकारी लगभग दे दिया है, तो प्लीज़ वो वीडियो देख लेना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए या फिर Telegram channel improve study math 2 join कर लीजिए, वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। एंड बी ए का डिटेल वीडियो भी बना दिया है जिसमें मैंने शायद से कट ऑफ को छोड़ दिया है, बाकी सभी कुछ बना दिया, ठीक है। एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि बीएससी होम साइंस से भी होता है, तो ऐसा नहीं है कि अगर आप बीएससी कर रहे हो तो अगर होम साइंस ली हो तो बीएससी नहीं कर सकते हो, बीएससी से होम साइंस आप कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए फटाफट से सबसे पहले बीए से स्टार्ट कर लेते हैं। देखो यहाँ पर जो राउंड वन की कट ऑफ है बीए की अगर बात करो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की एक सौ छियासी कट ऑफ, मतलब कि इतना नंबर आपको लाना पड़ेगा राउंड वन में, यानी कि अच्छी सीट आपको मिलेगी यहाँ से। 2020 का ये है, तो देखो किसी भी चीज़ का अगर हम अनुमान लगाते हैं प्रीवियस ईयर को देखकर ना, तो जैसे अगर 2020 का कट ऑफ इतना है तो 2021 का अप्रॉक्सीमेटली इतना ही जाएगा, ठीक है। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होगा बट इतना ही जाएगा। अगर बात करें एस सी एस टी की कट ऑफ की, तो all appeared candidate of S T category, यहाँ पर एस सी नहीं दिया, यानी कि एस टी में जितने भी कैंडिडेट अपेयर हुए हैं वो सभी यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। अब चलिए दिखा देते हैं आपको बीएससी बायोलॉजी की। तो यहाँ पर देखो फ्रेंड्स बीएससी बायोलॉजी की एक सौ बहत्तर है, ठीक है, बीएससी बायोलॉजी की कट ऑफ। अब दिखा देते हैं BSc mathematics and BSc home science की। तो देखो फ्रेंड्स बीएससी होम साइंस की अगर हम बात करें तो राउंड वन में एक सौ चौरासी, तो देख रहे हो बीए में एक सौ छियासी राउंड वन में एंड बीएससी में जनरल के लिए एक सौ चौरासी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि अगर आप जैसे बीएससी कर रहे हो या फिर बीए कर रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा, बट हाँ एक चीज़ यहाँ पर देखना है कि आप जो तीन सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हो उसमें आपको अच्छे से स्कोर करना है एंड बाकी जो चीज़ें होती हैं वो लगभग सेम ही होती हैं, बट बीए में मैथ आता है थोड़ा बहुत एंड बीएससी में मैथ नहीं आता है, उसमें क्या बोलते हैं मैथमेटिक्स में, क्योंकि उसमें मैथ आप सब्जेक्ट ही सिलेक्ट करते हो तो थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। बट आपके जैसे जनरल नॉलेज हो गया, जनरल हिंदी या फिर इंग्लिश हो गया, तो ये आते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर बीएससी मैथमेटिक्स में तो यहाँ पर भी एक सौ बयासी है, ठीक है, एक सौ बयासी, तो एक सौ बयासी, एक सौ चौरासी, एक सौ बहत्तर, एक सौ छियासी।
तो आप ये मानकर चल सकते हो कि 170 से 190 तक आप लोगों का लगभग लगभग जितने भी कोर्सेज हैं उनका कट ऑफ रहता है राउंड वन का। अच्छा, अब आप में से काफ़ी स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि मिनिमम कितना ले आए तो एडमिशन हो जाए, क्योंकि मुझे तो एडमिशन लेने से मतलब है, मुझे अच्छी सीट से मतलब नहीं है, मुझे तो केवल एडमिशन ही मिल जाए इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में, प्लीज़ वो बताइए। तो अब मैं वो बता देता हूँ। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर ना अगर हम बात करें एससी या फिर एसटी की तो 142, ओबीसी की 148 एंड ऑल अपेयर्ड कैंडिडेट ये एसटी होंगे, ठीक है, एंड 117 या फिर ईडब्ल्यूएस। अगर बात करें जनरल की तो जनरल की यहाँ पर 171। तो फ्रेंड्स अगर आप जनरल हो ना, अगर आप जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आते हो तो आपके लिए थोड़ी सी दिक्कत होगी, क्योंकि आपका जो कट ऑफ होता है वो ज़्यादा जाता है। ईडब्ल्यूएस का एंड ओबीसी का, एससी एसटी का थोड़ा बहुत कम जाता है। ईडब्ल्यूएस का फ्रेंड्स और ओबीसी का लगभग सेम ही रहता है, ठीक है। बीए में तो बीए में देखो मिनिमम कितना नंबर आपको लाना पड़ेगा, ठीक है। देखो बीए में आपको कम से कम 100 अगर 114 नंबर है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो आपका एडमिशन हो जाएगा, एंड अगर 99 एंड एबव है एससी कैटेगरी में तब आपका हो जाएगा, एंड एसटी में ऑल अपेयर्ड। तो आप देख पा रहे होंगे कि मिनिमम अगर हम बात करें तो जनरल को छोड़कर तो जितना लगभग जैसे एसटी, एससी या फिर ईडब्ल्यूएस या फिर ओबीसी तो 120 के आसपास, 120 से 140, मैक्सिमम कितना 170 से 190, मिनिमम कितना 120 से 140 आपको लाना होगा जनरल को छोड़कर। अगर आप जनरल हो भाई तो प्लीज़ 160 प्लस ट्राई करना कि लाने के लिए, तभी आपको एडमिशन हो सकता है मिले, ठीक है। एंड बीएससी बायोलॉजी की बात करें तो यहाँ पर भी लगभग वही देख लीजिए ना फ्रेंड्स, अभी मैंने बताया कि 120 से 40 तो 123 आ गया यहाँ पर, and S T all pair and S C के लिए 104 अगेन। तो देखो फ्रेंड्स, आप ये चीज़ मान के चलो कि अगर आपको एडमिशन लेना है तो 120 प्लस रहो जनरल वालों को छोड़कर, एंड अगर आपको अच्छी को अच्छी सीट लेना है तो प्लीज़ आप 170 प्लस रहो या फिर 180 प्लस रहो, 170 नहीं फ्रेंड्स 180 प्लस रहो, ठीक है। तो आपको अच्छा कॉलेज या फिर मतलब अच्छी सीट आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि कितना नंबर लाना होगा एंड ये कितने में होगा, तो ये होगा फ्रेंड्स लगभग 300 नंबर में, ठीक है, क्योंकि 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एवरी क्वेश्चन 2 नंबर के होते हैं, तो 300 नंबर के लगभग आपके एग्जाम होते हैं। अगर एग्जाम पैटर्न चेंज होता है इस बार तो मैं आपको डेफिनेटली अपडेट कर दूंगा, क्योंकि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सबसे लेटेस्ट अपडेट आपको इसी चैनल पर मिलती है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।